सुबे खाली पेट चबाकर खाएं ये सिर्फ एक पत्ता, सो साल तक सुगरो, कोलोस्ट्रोल, पेट के रो, जोडों वैग घुटनों का दर्ग, मोटापा, बुडापा, कमजोरी और ये दिल से जुड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होगी, नमस्कार दोश्तो, दोश्तो आज की इस वडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी पत्ते के बारे में बताएंगे, दोश्तो यदि आप इसके एक पत्ते को हर रोज सुबे खाली पेट, यानि की बासी मूँ चबाकर खालीते हैं, तो दोश्तो आपका पूरा सरीर बिलकुल निरोगी बन जाएगा, दोश दोश्तो यह बात तो आप जानते ही हैं, कि यदि आपके सरीर की रोगों से लड़ने की सकती हाई होगी, तब आप बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे, दोश्तो क्या आपको डायवटीज की बीमारी है, और आप अपनी इस सुगर लेवल को कंट्रोल में रख कि कहीं आपको भी ये बीमारी ना हो जाए, क्योंकि जैसे दोस्तो आपके यदी फादर मदर को ये बीमारी पहले से हैं तो बहुत अधिक चांसिस होते हैं, इसलिए आपको आज सही सावधानी बरतने की जरूर्द है, लेकिन दोस्तो यदी आप इसे एक पत्ते का सेवन हर करेंगे तब आपकी ये समस्या बिल्कुल दूर हो जाएगी और आप इस बीमारी से हमेशा हमेशा के लिए बचे रहेंगे इसके साथ ही इस बीमारी के जो भी कॉंप्लिकेशन है आप उन सब से भी बचे रहेंगे दोस्तों यदि आपके सरीर में बैड कोलोस्टोल बहुत अ काम करेगा और आपके बैड कोलोस्टोल की समस्या का भी इलाज करेगा और दोस्तों जब आपको कोलोस्टोल की कोई भी समस्या नहीं होगी तब आपको ना तो हार्ट ब्लोकेश होगी और नहीं आपको हार्ट डेक का सामना करना परेगा यानि आप कोलोस्टोल की समस्या का हाड ब्लोकेज का इलाज कर देंगे हाड ड़ेक का इलाज करतेंगे और इस से ब्लड फैसर की विमारी का भी इलाज करतेंगे दोस्तो क्या आपका पाचंतंतर कमजोर है या आपको पेट में गैस, कबज या एसिडिटी की समझा है आपका पेट प्रोपर साफ नहीं होता और आप जो भी खाते हैं वो आपके सरीर में नहीं लगता यानि कि आपके सरीर के अंदर कमजोर है जैसे होते हैं न कुछ लोग ख चबा कर खाएंगे बासी मों तो दोस्तों आपका पाचन तंतर मसबूत बन जाएगा और आपको पेट के सभी रोखों से छुटकारा मिल जाएगा दोस्तों आपको ना तो पेट में गैस होगी ना कबज होगी और ना ये एसडिटी की समझ्या होगी और जो आप खाएंगी व बज़र के समान मसबूत ना देता है और दोस्तों इसके कारण जो भी आपको जोडों या घुटनों का दर्ध होता है आप उससे हमेशा बच रहते हैं क्योंकि हमारे जोडों या घुटनों जो मैकसिमम दर्ध पाए जाता है वो कैल्σιम की कमी के पान पाए जाता है ये हमार इस समस्या का इलाज करना चाहते हैं आप बिलकुल सलिम और फिट बनना चाहते हैं दोस्तो तब भी ये पत्ता आपके लिए काम करेगा बस इसके लिए आपने क्या करना है इस पत्ते को पानी में उबाल कर सेवन करना है आपने दो पत्ते लेने हैं उनको पानी में उबालना है और उस पानी का आपने सेवन करना है और उस पत्ते को भी चबाकर खालेना है आपके चहरे पर हमेशा गलो रहेगा दोस्तो आप सत्तर की उमर में भी बीस के दिखाई देगे यानि आपका चहरा खिला खिला रहेगा जिससे आपकी चहरे की सुंदरता भी बढ़ जाएगी इतना चमतकारी है ये पत्ता और दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जिस पत्ते की बात कर रहे हैं वो पत्ता है दोस्तो पान का पत्ता दोस्तो वैसे मैं आपको बता दो कि यदि आप किसी भी बिमारी के लिए दबा लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में जो आप नमबर देख रहे हैं उस पर कोल करके आप अपने घर पर ही दबा मंगा सकी दोस्तो ये बहुत अधिक चमतकारी है और आपके स्रीर की हर त्रहें की बिमारी का इलाज इस पान के पत्ते के पास है बस दोस्तो आपने इसका सेवन लगातार 21 दिन तक करने है और यदि आप 21 दिन तक इसका लगातार सेवन करेंगे तब आपको चमतकारी नतीजे दिखाए देंगे और दोस्तों इसका किसी भी त्रहें का आपको कोई भी nुखसान नहीं है, वैसे अगर फिर भी आपको कोई नुखसान दिखाई थे, तब आप इसका प्रयोग तुरंट बंद का दे, तो दोस्तों आप भी पान के प्रयोग करके अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना सकते हों, और अपनी सरीर की हर त्रहें की बीमारी से बचे रहते हैं तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर रोग कीजी इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी साथी आने वाले वीडियो की नोटिकेशन आत रहे धन्यवाद दोस्तु